सो हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि इस समय 2024 में इलेक्शन होने वाला है लोकसभा का, और जिसमें शिक्षक भर्ती को लेकर के उत्तर प्रदेश की एक बड़ी खबर आई है कि शिक्षक भर्ती में 90 प्रतिशत अंक का रिटेन होगा और 10 प्रतिशत नंबर का इंटरव्यू होगा। तो आज की वीडियो में जानने वाले हैं पूरी डिटेल। वीडियो की शुरुआत करने से पहले आप सभी अगर चैनल पर हमारे नए होइएगा तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों को तक दोस्तों साझा जरूर करिएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं शिक्षक भर्ती में 90 प्रतिशत अंक का रिटेन टेस्ट और 10 प्रतिशत नंबर का इंटरव्यू। अधिसूचना जैसा कि आप लोगों का जारी हो गया है। बुधवार को उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग नियमावली को राज्यपाल आनंदीबेन पटेल की मंजूरी मिलने के बाद इसकी अधिसूचना जारी कर दी गई है। यह आयोग प्राथमिक स्कूलों यह आयोग प्राथमिक स्कूलों आ, उच्च प्राथमिक स्कूलों प्राथमिक स्कूलों, डिग्री कॉलेजों, अल्पसंख्यक स्कूल व कॉलेजों में शिक्षकों के साथ साथ अनुदेशकों की, की भर्ती करेगा। नए आयोग की भर्ती से सबसे बड़ा फेरबदल प्राथमिक स्कूलों और उच्च प्राथमिक स्कूलों के शिक्षकों के चयन में होगा। अब दोस्तों आप लोगों के दिमाग में एक लग रहा होगा कि भाई 10 परसेंट नंबर का जो है आप लोग 10 प्रतिशत नंबर का इंटरव्यू होगा। तो इंटरव्यू में लेकर के बहुत से लोगों का, जैसा कि मैंने देखा था कि कमेंट था कि धांधली बहुत ज़्यादा होगी। लेकिन दोस्तों मैं आप लोगों को ये भी बता दूं कि इसमें आप लोगों का फिक्स रहेगा। फिक्स क्या रहेगा आपका कि इसके अंतर्गत आप लोगों का जो इंटरव्यू होगा उसमें आप लोगों को कम से कम जो है चालीस प्रतिशत, कितना दोस्तों, कम से कम जो है आप लोगों को चालीस प्रतिशत नंबर मिलेंगे। भाई अगर मान लेते हैं कि भाई अगर सौ नंबर का इंटरव्यू है तो उसमें चालीस नंबर मिनिमम आपको देना ही देना पड़ेगा, और मैक्सिमम अगर आप देंगे तो वो नब्बे प्रतिशत। इसका मतलब है चालीस और नब्बे के बीच में आप लोगों का रहने वाला है। और ज़्यादातर जो आप लोगों का भाई नब्बे प्रतिशत अंक का रिटर्न आप लोगों का होगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि उतना प्रभाव आप लोगों को पड़ने वाला नहीं है। तो ये कुछ आप लोगों के लिए एक अपडेट थी। और अगर आगे हम बात करें देखिए तो यहाँ देखिए शिक्षा चयन आयोग प्राइमरी से उच्च प्राइमरी तक यहाँ पर आप अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को दिखाई देगा। इसमें भी आप लोगों का पूरा डिटेल में आपका है। देखिए शिक्षा सेवा आ, चयन आयोग का यहाँ देखिए प्राइमरी से उच्च शिक्षा तक करेगा। देखिए प्राथमिक स्कूलों से लेकर उच्च शिक्षा संस्थान तक व अनुदेशकों की भर्ती लिखित परीक्षा के आधार पर होगी। नब्बे प्रतिशत अंक लिखित परीक्षा के और दस प्रतिशत अंक साक्षात्कार के जोड़कर मेरिट सूची बनाई जाएगी। पारदर्शिता के लिए साक्षात्कार के नए देखिए चालीस प्रतिशत व अधिकतम नब्बे प्रतिशत अंक दिए जाएंगे। यानी कि आपका जो इंटरव्यू है जो लिया जाएगा उसमें पारदर्शिता के लिए चालीस प्रतिशत कम से कम अगर आप देंगे, कितनों भी वो खराब प्रदर्शन करे तो चालीस प्रतिशत आपको नंबर देना ही है और अधिक से अधिक आप नब्बे प्रतिशत अंक इसमें दे पाएंगे। और देखिए आगे कह रहा है कि अगर जहां तक हम साक्षात्कार की बात करेंगे, जहां साक्षात्कार बोल सकते हैं ना, देखिए आप लोगों का नहीं होगा, वहां लिखित परीक्षा अंकों के आधार पर ही भर्ती की जाएगी। मतलब इसमें यह है कि सभी जगह जो है आप लोगों का इंटरव्यू नहीं होगा। और कहां पर होगा देखिए आगे पढ़ते हैं। देखिए यह उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग तय करेगा। परीक्षा दो घंटे की होगी और इसमें वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएंगे। परीक्षा ओएमआर सीट पर कराई जाएगी, यानी कि आपका जो एग्जाम होगा वो ओएमआर सीट पर, यानी कि आप लोगों का ऑफलाइन होने वाला है। तो ये आप लोगों के लिए कुछ आ, बोल सकते हैं कि एक बड़ी अपडेट भी आप इसको कह सकते हैं। और दोस्तों अगर हम आगे देखें तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ आप देखिए बुधवार को उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग नियमावली की नियमावली को राज्यपाल आनंदीबेन पटेल की मंजूरी मिलने के बाद इसकी अधिसूचना जारी कर दी गई है। यह आयोग प्राथमिक स्कूलों, उच्च प्राथमिक स्कूलों, माध्यमिक स्कूलों, डिग्री कॉलेजों, अल्पसंख्यक स्कूल व कॉलेजों में शिक्षकों के साथ साथ अनुदेशकों की भी भर्ती करेगा। नए आयोग की भर्ती से सबसे बड़ा फेरबदल प्राथमिक स्कूलों व उच्च माध्यमिक स्कूलों के शिक्षकों के चयन में होगा। यहाँ अभी तक साठ प्रतिशत अंक लिखित परीक्षा के और चालीस प्रतिशत अंक शैक्षिक गुणांक के होते थे। शैक्षिक गुणांक में हाई स्कूल, इंटरमीडिएट, स्नातक और बीएड व BTC के अंक जोड़े जाते थे। अब ऐसा नहीं होगा, यानी कि आप लोगों का साफ हो गया है कि अब जो आप लोगों का जो एग्जाम होगा उसमें आप लोगों के साक्षात्कार के जो है नंबर नहीं जोड़े जाएंगे। वहीं डिग्री कॉलेजों में प्राचार्यों की भर्ती में लिखित परीक्षा साक्षात्कार और शैक्षिक प्रदर्शन सूचक के अंक जोड़कर चयनित अभ्यर्थियों की मेरिट तैयार की जाएगी। अल्पसंख्यक शिक्षण विभाग संस्थाओं में भर्ती के लिए एक अलग विशेषज्ञ पैनल भी होगा जो पूरी भर्ती प्रक्रिया पर अपनी नज़र रखेगा। इस आयोग के अस्तित्व में आने के बाद उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा आयोग और उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा आयोग चयन बोर्ड के पूर्णकालिक कर्मचारी नए आयोग के अधीनस्थ कार्य करेंगे। और बात करें देखिए, कुलपति या प्रमुख सचिव स्तर का अधिकारी होगा अध्यक्ष। अब यहाँ पर बताया गया है कि इसमें जो है किस लेवल का आप लोगों का आ, कौन अध्यक्ष आप लोगों का होगा। तो ये एक आप लोगों के लिए बोल सकते हैं। यहाँ पर देखिए आपका सीधे लिखा गया है, देखिए कि पद के लिए आयोग के अध्यक्ष पद के लिए प्रमुख सचिव स्तर के आईएएस अधिकारी, किसी विश्वविद्यालय के कुलपति या पूर्व कुलपति, किसी विश्वविद्यालय के प्रोफेसर जिसे कम से कम दस वर्ष का अनुभव और तीन वर्ष का प्रशासनिक अनुभव हो। सदस्य के रूप में सचिव स्तर के आईएएस अधिकारी, संयुक्त निदेशक उच्च शिक्षा, संयुक्त निदेशक माध्यमिक शिक्षा, संयुक्त निदेशक बेसिक शिक्षा स्तर के अधिकारी, अपर निदेशक व्यावसायिक शिक्षा, एक सदस्य न्यायिक सेवा यानी जिला न्यायाधीश स्तर और छह सदस्य ऐसे होंगे जिन्हें शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य किए हों। तो ये आप लोगों का एक अपडेट है और इसको देखते हुए ऐसा लग रहा है कि आप लोगों का वैकेंसी जो है बहुत ही जल्द आने वाली है। आ, बहुत से लोगों का जो है सपना भी जल्दी पूरा होगा। यहाँ देखिए लिखा हुआ है सीधे, मुख्य सचिव की अध्यक्षता वाली कमेटी करेगी अध्यक्ष का चयन। उत्तर प्रदेश शिक्षा चयन आयोग के एक अध्यक्ष व बारह सदस्यों के चयन के लिए मुख्य सचिव की अध्यक्षता में स्क्रीनिंग कमेटी बनाई गई है। अपर मुख्य सचिव या मुख्य सचिव उच्च शिक्षा के सहयोग सचिव बनाए गए हैं। इसी तरह अपर मुख्य सचिव, प्रमुख सचिव नियुक्त एवं कार्मिक माध्यमिक शिक्षा व बेसिक शिक्षा इसके सदस्य होंगे। विज्ञापन के 25 दिनों के भीतर यह पदों पर भर्ती भर्ती के लिए भर्ती के लिए आवेदन मांगेंगे। आ, इसके बाद आप लोगों का अध्यक्ष पद के लिए पांच अभ्यर्थियों व सदस्यों के लिए प्रत्येक पद तीन गुणा अभ्यर्थियों के नाम की सूची तैयार करेगी। अंतिम चयनितों की सूची मुख्यमंत्री के अनुमोदन के बाद जारी की जाएगी। तो एक बड़ी अपडेट आप लोगों के लिए है और आप लोग अपनी तैयारी में अगर नहीं लगे हैं अभी भी तो लग जाइए। लेकिन एक तरीके का जो लॉलीपॉप है ये बहुत दिनों से मिलता चला जा रहा है। अब आगे चुनाव है, देखना होगा कि इसको जो है कितना जल्दी कर लिया जाता है, क्योंकि स्टूडेंट बहुत से छात्र ऐसे भी हैं जिन जिनको ये लग रहा है कि एक ऐसे लिया गया है भाई सांत्वना के लिए, भाई दो साल हो गए, चार साल से अभी वैकेंसी आई नहीं है। तो सभी जितने भी <clears throat> शिक्षक बनने वाले हैं आ, उनके मन में एक उदासी ही है। लेकिन दोस्तों बहुत से आप लोगों को मैं ये भी बता देता हूँ कि अभी बहुत सी वैकेंसियाँ जो कोर्ट थी उनको भी करके फाइनल किया गया है, तो उम्मीद बहुत ज़्यादा है वैकेंसी आने की, और आप अपनी अपनी तैयारी जो है ज़बरदस्त तरीके से करते रहिए। यही आप लोगों के लिए एक अपडेट थी। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नहीं होगा तो सब्सक्राइब करिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।